मेरा नाम नित्यानन यादाब है जिस बीबी को एक दो तीन चार पच्चे हो और उसकी एक दो तीन गल्पी पर पती के ओर से तलाग दे दी जाए फिर उसकी साधी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आवरत हो जाती है ऐसी इस्ति भी आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाग क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाग का परथा नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्तर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पाइदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल करनूंदा क्योंकि मैंने बितन जल्सों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुस्लमान भाईयों दस हचार बिस हजार की पुर्वाणी करते है लेकिन पंस रुप्या का एक बक्रा ठाकर ठैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते है और मुर्ति पूजा गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आपसे गुजारिस करूँगा बार बार दर्खस करूँगा इसी वाध में कर दो करूँगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा हिदा देना आल्ला के हाद में मैं आपको जवाब दोगा इंशाला भाईताब का सवाल है कि इसलाम मजभ में अगर कोई औरत गलती करती एक दो तीन चार बच्चे है एक दो तीन गल्टी करती है मुसल्मान उसे तलाग दे देता है फिर वो आउरत जाके बादारी आउरत बन जाती है हिंदू धरब में तलाग है यह नहीं तो इसलाम धरब में तलाग क्यों है बीसिक आपका सवाल है कि इसलाम मदभ में तला च्वेल च्वाल पडाम से टलाक नहीं होना चाए। चैप्टर नमबर बाँच, उसमें पड़ेंगे वर्ज़ नम्बर 31 ऑट 32 It has been told of the old time that thou shall not give a bill of divorce But I say unto you पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है लिकिन मैं कहता हूँ Unless आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते है फिर यह आप डिवोस दे सकते है तो यह बाइबल में डिवोस की एक शर्त है उसके इलावा डिवोस नहीं दे सकते और हिंदू मदब में बिलकुल सही फर्माते हिंदू मदब में डिवोस ही नहीं है यह इंडिया में जो हो रहा है वो इंडियन पेनल कोड है मैं बिलकुल आपकी बास्ते सहमें दूस्त इसलाम मदब में डिवोस क्यों है कि इसलाम मदभब में डिवोस है लेकिन ये आखरी मरहले पर आप इसको इस्तिमाल करना चाहिए क्यूंकि निका एक मिसाख है जो कुरान मजीद में लिखा है निकाह इद मिसाख कांट्राक्ट बिट्वीन मिया भीवी और और मर्द तब शादी करते हैं निकाह एक मिसाख है स अभी इतनी बार आप जब बिजनेस करते हैं पार्टनर के साथ अक्सर बिजनेस अच्छा चल जाता है कई बार पार्टनर आपको पसंद नहीं आता होता है कि ने तो आप क्या करते हैं प्यार से उसके साथ पांट हो जाते हैं इसलिए जब ये कॉंट्राक्ट अब मिया भी तका 10 शाल भात होगोज की आपको पता है हम लोग एक दुस्रे के हम पाइटिवल नहीं है जरूरोरी नहीं है कि ला दो हो ला चाहिए या शोहर में कंपाइटिवल को रुसकते हैं नहीं है वो सकता है दोनों अच्छे है लेकिन कंपाइटेबन नहीं मतलब इन्नों तुमें बराबर जचता नहीं है आप आएंगे मगरभी मुल्क के जो कस्तम्स है दिवाद अलग है हिंदुस्तान के लग है बहुते पार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना इस्टन कल्चर अलग है हम सबेदा में मानते हैं हम मौडेस्ट है वह वेस्टन कंट्री में बिक्नी में घुमते हैं आपकी मेरा जवाब पुरा ने हुआ तो अगर आपकी बीवी बिक्नी में घुमें गी तो आप तो बोलेंगे वह जाओ अपने घर पे जाओ वेस्टन कंट्री में चलता है उनकी बीवी बिक्नी में घुमते हैं उनको कोई फरक नहीं और हो सकता है कि दोनों में से एक अच्छा नह तो ऐसे मुक्के पे गुरान मजीद में अल्ला सुभानाओ ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाख होना चाहिए जब तलाख होता है तो तलाख के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करें क्या प्रॉब्लम है ऐसे ने का बीवी नमक ज्यादा इक खाने में आपने बला तलाख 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 नमक नहीं ज्यादा पसंदों बोलो बीवी को भाए नमक कम डालो बेटके बात तो करो तो खुरान मजीद में लिखा एक पहले आपस में बात होना चाहिए आपस में बात करके अगर प्रॉब्लम सॉल नहीं होता है तो होता है तो फिर आप तलाख दे सकते हैं तलाख देनी का तरीक है तलाख तरा तलाख ने तलाख दो कि तीन महीने रुखो तो ट्राइल पिरिड है इद्दत का मुखा इस दर्मियान तीन मेहने में आपने दो बड़े जोर से बोले मैं बीवी के बिना रिए सकता हूं दो अब रुजू करो कोई प्रॉब्लम नहीं तो यह ट्राइल पिरिड भी अल्लाख दाला ने दिखाया है अभी मैं आप से सवाल पूछना जाता हूं अगर आपकी एक बहन है आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते हैं मैं सब्सुने मुझे ना जी सर मैं सब् हम आपनी बहन के लए अच्छा शोहर तलाश करते एक्कम ट्हकी करने के बाद एक साल पाद आपकी बहन आपके बाद आती है भाई साब वो शोहर जो अपने में बहनो तलाश के बिल्कुल घलता दमिअगा वो रोज मुझे मारता है क्या बाते हैं वो शराब पी के रोज मुझे मारता है रोज मुझे जल्म करता है हर रोज बिना वजे मुझे मारता है मैं उसके खित्मत करती हूँ वह उसे प्यार करते हूं फिर भी ये रोज मुझे आके शराब पी के मारता है आप जाके उससे बात करेंगे वह प्रश्राब करेंगे वह तलाक लेकर दूसरे के साथी करें मैं आपके पूछना चाहता हूं अगर आपकी बहन के लिए अपने आपकी बहन के साथ होने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या करेंगे आप आप पसंद करेंगे आपकी बेहन इसको जहल दे रहे क्या पसंद करेंगे वा उसको छोड़ दूसरे से शादी करो आप क्या पसंद करेंगे विंदू को जोड़ो मुस्लिम को जोड़ो आप क्या पसंद करेंगे मैं तो अगर इस तरह का मेरा बहन हरकत करेगी बहन हरकत ने आपका भेंणों भी हरकत कर रहा है बहन तो बुद अच्छी आपकी मैं तो बिचारी देवी जायती है मैं उनको सबग चिखाता हूँ कि देखो बहान तुम को जो पती मिला है तुम उसी का स्वेवा करो पुझराओं या आपने प्रेंट से कहा कि आप अपने शोवर की आप शित्मत करो खित्मत करने के बाद भी रोज मारता है उसकी क्या गलती बिचारे आपकी भेंड की आप बोलेंगे बर्दाश करो आपको खल कोई मानने लगेंगा रोज आप फेफ जल्म करने लगेंगा का परदाश करेंगे आपकी भी भी आपको रोज मारेंगे आके बेलन से बेलन से रोज मारेंगी वच्छी माशनार्स की है रोज आपको मारेंगी आप उसको तंका लेके देंगे रोज आपको मारेंगे आप क्या करेंगे वान रिक्योएश मैं आप से पूछता हूँ आपकी रिपोर्टार में भाई साफ पाकिस्तान को चोड़ो मैं आप से सब्सक्राइब सब्सक्राइब मैं आपसे सवाल पूंचन में क्या हो रहे छोड़ो भुझे भी आपकी कर आपको अगर आपकी बीवी रोज मारते हैं घ्रोज आपको मारते हैं सब्सक्राइब करते हैं अब किया कि आप करेंगे अपको समझा जैन समझती है और उस्pełजो नहीं कyss बनाओंगा और उस किले में मोटे रसी से बान करके उसको रखेंगा तुम क्या बादेगी उनको नहीं अधर तलक का तो भाद ने करेंगे वाइशाब आपकी बीवी अगर एक तो मट्टी कट्टी है आप क्या उसको किले से बादेंगे वह जापड़ा को मारेंगी आप गिर पिर आप क्या करेंगे बोलो हमनों का जो आउरत है रोज मंदिर जाती है और प्राठना करती है वह जिस्वार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए वाइसाब आपकी बीवी बहुत अच्छी है अनम्दुलिल्ला मैं आपकी बीवी की बातने कर रहा हूं मैं कह रहा हूं ब्राठना का प्राठना करें जी सर्साथ अगर एकजी लोने निकली निकली वह जोख रहा हम मुसलमानों के तमाज में जाते हैं आप देखते हैं कि रोज तलाक दिये जाते हैं में पहले आपसे पूछ रहा हूँ अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हरकत करने लगी या आपका बेहनों भी आपके बेहन को रोज मारता है तब क्या करेंगे एक पसंट होगा दो पसंट मुलते हैं आप क्या करेंगे में तो कदा पी त्यार नहीं होगा जोड़ेंगे ना करूंगा नश पर दो इसको क्या कर रही हैं आपके तो पतरी हो नहीं सकता है आप किस्मत वाले भाई साथ ने तमाब मुस्मानों का हम सोच रखने वाले हैं सोचते हैं आपको अगर कोई रोज मारता है आपका भेनोवी रोज परिशान करता है लाल पीला करता है शराप पीता है जुवारी है तो क्या बोलेंगे भेन को मैं तो कड़ा पीता या नहीं होगा यह बात में क्या बोलेंगे आप अपने बेन को बेन को बोलेंगे के लिए छोड़ दो नहीं तुम जा उसके कदमों में जाके पड़े रहो कदमों में मारता है उसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में ही मर जाओ तो क्या यह इंसानियत है नहीं ऐसे धर्म को मानते आप जी ऐसे धर् इसा किधाब में मानते हैं आगर नहीं कि मन लगे नहीं हम दो पैसे मैंति शूर अइप शूर अज़ोन यह जन्नत में आख Спक्रों कि मारो कि आज तो सकते हैं आप जो वोल रहstrugg कम ने शुपधे sl़ूर करह। हिंदुस्तान में उसकी वज़े यह है कि हिंदू आउरतों पर जब नाइनसाफ की होती है वो चुप चाप सहन करते हैं क्यूं उसको आवाज उठाना चाहिए मुसल्मान आवरोते आवाज उठाती है तो आपको दिखने में आता है जो आप बोलते हैं तलाग कितने लोग का तलाग यह पूछेंगे मुझपिट में लागों लोग है कितने लोग का तलाग हो तो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा आपको भाई साब यह आपकर सर्वे लेंगे कितने लोग का तलाग हो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा अभी तो हिंदू राश्ट है जो कोट में पायर कर दिया जाते हैं इसलिए तलाग अगर तलाक की फिसद देखे जाएंगी जही है हिंदू के अंदर कितना जुम हो रहा है वो सैन कर रहे है क्योंकि लोग बोलते क्या वो जाएंगी जन्नत में क्या सही है ये ऐसा धर्म हो सकता है जो जुम करे अन्य तुम्हारा शोहर तुम्हारा इश्वर वो शराबी भी है जुवारी भी है तुमको मारता भी है तुम्हारे साथ दोस्तों से बलातकार कराता है फिर भी इश्वर कैसा इश्वर इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है भाई साथ इश्वर एक है फुपर वाला इश्वर है शोहर कभी इश्वर होता नहीं हो सकते हैं और अरुद बहलग हो सकते हैं तरीके तलाख है खुला है निकाए फस्कष्थ हैं तो इसके अंदर इसलाम में कहा गया है कि शौहर की इज़त करो ये भी कह गया है शौहर को के वीवियों क्शा बरताओं करो तो आपकी बीवियां शोहर के लिबास है और शोहर बीवियों के लिबास है लिबास मतलब एक दूसरे को सहरा देते एक दूसरे को प्रोटेक करते एक दूसरे को ब्यूटिफाइए करते हैं यह इसलाम है इससा पंट्राक्ट उसका मतलब नहीं कि अपने शादी कर दिये तो जुम भी करो इसी दिए सबसे ज्यादा अगर आउरतों पे जुम हो रहा है गाओं गाओं में जुम हो रहा है लेकिन आवाद ने उटके आप जैसे भाई अगर होई आउरत के पास तो आउरत कैसे नजात पाएंगी आप जैसे भाई हैं जो बोलेंगे कि खदम में पड़ो मर जाओ जन्नत में जाएंगे तो कौन बहन दूआ करेंगी कैसा भाई उसक पाई न Figate दो यह भाई से छुटका राधी हैं और इसलाम में जल्म करना हराम में जल्म बर्दाश करना हराम में आप अकर जालिम का साथ ने तो आप भी दोषी है वह जन्नत में तो जाएंगी तुम जाएंगे नर्क में समझाए भाई साप? बाइज़ाब इसलाम में भाई का धर्म है कि आपनी भेंग की रक्षा करे अजर बेंड पे जुलम हो रहा भाई बोलेगा जाओ जाओ जो तो बेंड तो हो सकता है स्वर्ग में जाए बिजारी बर्दाश करिए तुम नर्ख में जाएंगे तुमको कुण बजाएंगा क्या बाइज़ाब आप नर्ख में जाना चाहते है स्वर्ग में बाइज़ाब पिसर मानता हूँ आपका बाद आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्ग में स्वर्ग में ही तो जाना चाहेंगा आप अपने बेंग को नर्ग बना रहे हैं जिन्दगी को और आप जाना चाहते हैं स्वर्ग में हाँ आप अगर औरोथ होती थी तो अगर खुदा आपको औरोथ बनाता था और आप पे दुम होता था आप क्या करते थे हाँ वो धर्म होना चे जो सारे इनसान को यक्सा मानता है तुरान शर्फ में लिखा गया है सुरह उजुरात में सुरा नमर इन्चास वे इनसानों हमने तुमें एक जोड़े से बनाया मर्द और अउरत के और आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताके आप एक दूसरे से को पहचान सको ना क्या आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इनसान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुभानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते है तक्वा तक्वा में एक इनसान दूसरे इनसान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बनियाद पे ना पैसे के बनियाद पे ना रंग के बनियाद पे ना देश के बनियाद पे लेकिन तक्वे के बुनियात पे तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Piety आप अच्छे इंसान बन सकते जबी आप अच्छे इंसान होंगे रैचेस इंसान आप खुद अपनी भेन के लिए हक नहीं चाहते तब कैसे भाई ये फिर भाई साब आप अपनी भेन को कहते है कि आप उसके कदमों में मरो क्योंकि आपका मजब कहता है बराबर भाई साब जी आपका मजब सही कहता है ऐसे तला करना तो सही नहीं लग रहा है और भेन के ओपर जुल्म हो रहा है अगर तुम हो रहा है आपने बोले कि उसे चुप चाप सहन करना चाहिए अगर ऐसा करें तो अक्सर आदमियों जल्म करने लगेंगे मुसल्मान तो ज्यादा जल्म करेंगा तो भी जाए चले जाएगी मैं बस जाओंगा खाना मुझे पकाने पड़ेगा फिर खाना बना वो छोड़के भाग जाएगी तो हिंदू तो अच्छा मारो भी कुछ भी करो एश करो रोज मारो तो भी में साथ रहेंगी कैसा यह हिंदूस्तान में भी गलत है शोहर बीवी को थोड़ी मार सकता है रोज शराब पीके जुआ खेलके मारेंगा तो पुलीस को पता चेलिए पुलीस भी अंदर कर लेंगा आपके बेहनों को आप समझने हैं आप समझने क आप समझें ना और जितनी भी बीवी को तलाग दिया गया उसकी दूबारा शादी अगर नहीं करा सका तो पेचिया बन जाती है बाजान में जाके जिस्म बैस्ती है अगर आपके ये राहे तो आप दूसरी शादी करा हूँ ना इसलाम में दूसरी शादी करना अच्छी बात है हमारे रसूल मुहम्मत सलल्लाव सल्लम ने पहली बीवी जब की शी वास विडोड उनके शोर मर चुके थे आप समझे ना और जितनी भी बीवियां अगर आप दूसरी से शादी करो दोनों अच्छे थे लेकिन अपस में उनका मेल ने होता था तो जुड़ा होता आप दूसरी से शादी करो आप दूसरी से करो इतना आसान मतब ज़रूरे का जबर जस्ते अगर स्क्वेर को आप राउन में दालेंगे फिट ने हो रहा है तो आप पाट करो अच्छे तरीके से प्यार से मुबबत के साथ उनको खाली पीची कोट के अंदर जाके एक दूसरी को पर कीछर मतब चालो प्यार से अलग हो जाओ आप दूसरी से शादी करो यह दूसरी शादी करेंगा यह सबसे बहतरी ने सारे इंसानों के लिए और दोनों जन्नत में भी जा सकते ना ज़रूरी क्या क्या वो शक्त इतना जुल्म उठा है हथ तो आपको पता है लेकिन मानना मुश्किल आपकर आप रहा हो भाई सबना जी और एक सवाल छिपा हुआ है जो थोड़ा उनका खुलासा कर देते तो मै सोच विचार कर देख लेता क्या सवाल आपका सोच विचार क्या आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते मानते लिए कि कबूल करना मुश्किल है